हे विनर्स, वीडियो की शुरुआत फिर से एक धमाकेदार तरीके से करते हैं। आज हम देखेंगे zeroth law of thermodynamics. Thermodynamics का बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सारे मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले या सिविल इलेक्ट्रिकल वाले के लिए भी इंपॉर्टेंट है ये। आपको बेसिक चीज़ें का चीज़ों का पता चलता है। देखो, जैसे हम फोर्स की बात करते हैं तो वहाँ पे स्टैटिक शब्द आ जाता है। जैसे स्टैटिक क्या है, कोई चीज़ रेस्ट में अगर है, ठीक है, और अगर वेलोसिटी की बात करते हैं तो डायनामिक्स आ जाता है, यानी कि कोई चीज़ मोशन में है, कोई चीज़ या कोई ऑब्जेक्ट अगर मोशन में है, ठीक है। तो उसी तरह से जब जब हम बात करेंगे टेम्परेचर की, ठीक है, जब टेम्परेचर की बात करेंगे तो डिफरेंस ऑफ या रिलेशन बिटवीन the hot और कोल्ड की बात होती है, ठीक है, हॉट और कोल्ड की। तो यहाँ पे से जब हम zeroth law of zeroth law of thermodynamics देखते हैं, हम टीडी लिख रहे हैं इसको। देखो यहाँ पे अगर कोई बॉडी ए है, ये बी है और ये सी है और ये इस तरह से है, ठीक है, रिलेशन में कि T1 और T2, T1 ये ए है, ए और बी अगर एक एक दूसरे के साथ इक्विली थर्मल इक्विलिब्रियम में है ए और बी, और ए और सी एक दूसरे के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम में है, मतलब दोनों का टेम्परेचर अगर सेम है तो उस कंडीशन में बी और सी का भी टेम्परेचर सेम होगा। आपको ये बात यहाँ से अपने दिमाग में रखनी है कि क्या कंडीशन होता है। ये टेम्परेचर को डील करता है, तो हम कह सकते हैं कि Zeroth law of thermodynamics में हम टेम्परेचर के बारे में अध्ययन करते हैं, पढ़ते हैं। ये क्या है, it is the basis of the temperature measurement. हम लोग सिर्फ टेम्परेचर की जब बात करेंगे तो वो हो, हो जाएगा Zeroth law of thermodynamics. तो हम यहाँ पे से डायरेक्ट दिखा दे, दिया गया है कि यहाँ से टेम्परेचर का अध्ययन किया गया और फिर बताया गया कि टेम्परेचर है क्या। ये क्या है, स्टोर्ड मॉलिक्यूलर एनर्जी है, है ना। कोई भी जब हम हॉट कोई भी टेम्परेचर प्रोवाइड करेंगे तो उसमें मॉलिक्यूलर मोशन होगा वहाँ पर, तो वही है मॉलिक्यूलर एनर्जी जो उसके अंदर स्टोर होता है मॉलिक्यूलर मोशन के कारण। नेक्स्ट आते हैं कि देखिए और इसके बारे में और क्या-क्या बातें कही जा सकती है कि the temperature of a gas is produce due to kinetic energy of the molecule. ये सब अलग अलग बात टेम्परेचर को ही डिफाइन किया गया है और फिर थर्मोडायनेमिक्स के जो ये Zeroth law of thermodynamics को ही बताया गया है। क्यों? क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में बहुत बार भी पूछ लिया जाता है, ये सब टर्म को रख करके पूछ लिया जाता है, ठीक है, इसको कोरिलेट करके पूछ लिया जाता है कि क्या है ये, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि सब टेम्परेचर की बात हो रही है और सब के सब Zeroth law के बारे में ही बात हो रही है। तो टेम्परेचर ऑफ ए गैस जब प्रोड्यूस होता है तो वहाँ पे kinetic energy of a molecule के कारण होता है। अभी हम आप नेक्स्ट देखेंगे कि ऑर्डिनरी टेम्परेचर की जब बात होती है, जब हम ऑर्डिनरी टेम्परेचर मेजरमेंट करते हैं वो थर्मोमीटर के अंदर करते हैं, जब हाई टेम्परेचर मेजरमेंट करते हैं वो पायरोमीटर के अंदर करते हैं।
तो ये हुआ, इतना कॉन्सेप्ट था थर्मोडायनेमिक्स का। तो आपको यहाँ से याद रखना है कि जब कभी भी Zerothlaw की बात होगी तो वहाँ पे हम टेम्परेचर के बारे में बात करते दे सकते हैं आप कि ए और बी का टेम्परेचर बराबर था, ए और सी का बराबर था, तो बी और सी भी प्रायः एक दूसरे के बराबर हो गया है। ये है आपका total zeroth law of thermodynamics. आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आपके हर एक बहुत सारे एग्जाम में अगर आएगा तो इससे बाहर कुछ नहीं आता Zerothlaw में। Okay, good luck, thank you.